नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल में। दोस्तों आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं SSC GD Constable GD के बारे में। आपके जो कांस्टेबल जीडी का जो फॉर्म लगाया है तो उसकी एग्जाम डेट घोषित कर दी गई है। दोस्तों मैं इस वीडियो में आपको सारी जानकारी देने वाला हूँ, आपको मैं सारी इन्फॉर्मेशन इसमें बताने वाला हूँ कि आपका पहले एग्जाम होने वाला है या पहले फिजिकल होने वाला है, और एग्जाम होने वाला है या फिजिकल होने वाला तो कब होने वाला है, उसकी डेट एनालिसिस कर दी गई है, बता दी गई है एसएससी के द्वारा, वो नोटिफिकेशन में आपको दिखाने वाला हूं। तो दोस्तों आप वीडियो के अंत तक जरूर बने रहे और साथ में वीडियो लाइक जरूर कर दीजिएगा। और अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर अभी तक नए हैं तो सब्सक्राइब के लाल बटन को दबाकर सब्सक्राइब जरूर कर दे और साथ में बेल आइकन भी दबा दे, क्योंकि दोस्तों हम रेलवे और एसएससी से संबंधित सारी जानकारी आपको अपडेट कराते रहते हैं। तो आप वीडियो को सब्सक्राइब और लाइक जरूर कर दीजिएगा ताकि आपको आगे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहते। तो जो दोस्तों मैं आपको वो नोटिफिकेशन दिखा देता हूँ जो एसएससी की ऑफिशियल ऑफिशियल साइट पे जारी किया गया है, वो सारी इन्फॉर्मेशन आपको मैं दिखाने वाला हूँ। तो दोस्तों आप यहाँ देख सकते हैं जो एसएससी के द्वारा जो नोटिफिकेशन जारी किया गया है वो यही नोटिफिकेशन है। इसमें जो सारी इन्फॉर्मेशन दी गई वो आपको मैं बताने वाला हूं दोस्तों इस वीडियो में। तो आप सबसे पहले देख सकते हैं in continuous earlier notice date the चौदह बारह दो हज़ार अठारह, मतलब जो आपका ये नोटिस है ये चौदह बारह दो हज़ार अठारह को जारी किया गया। The candidate are heavily informed that the commission has finalized the date of conducting constable GD in caps NIA SSF and Rifleman GD Assam Rifle examination 2018। मतलब जो आपका SSC GD का एग्जाम होने वाला है, central police forces, NIA, SSF and rifleman GD, इसमें सारी पैरामिलिट्री फोर्सेज है जितनी भी है, CISF, SSB, ITBP, Assam rifle, CRPF, इनका जो एग्जाम है वो आपका जो एग्जाम है वो कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम होने वाला है। साथ में according the examination to be conduct by the commission from, जो आपका एग्जाम है वो कमीशन जो एसएससी कमीशन है वो कंडक्ट कराने वाला है। तेरह जनवरी से आपका एग्जाम स्टार्ट होने वाला और सोलह मार्च तक आपका जो एग्जाम है एसएससी वो पूरा करवा देगी। तो ये कौन कौन से एग्जाम है दोस्तों आप देख सकते हो और इसकी एग्जाम कब कब होने वाला है ये सारी इन्फॉर्मेशन मैं आपको बता देता हूँ। तो दोस्तों आप सबसे पहले देख सकते हैं जो junior Hindi translator, junior translator, senior Hindi translator and Hindi प्राध्यापक एग्जामिनेशन 2018 का जो पेपर फर्स्ट है वो 13 जनवरी से स्टार्ट होने वाला है और 13 जनवरी को मतलब एक दिन में सारा एग्जाम है वो कंडक्ट करवा लिया जाएगा एसएससी का। उसके बाद में आपका जो एग्जाम होगा वो examination for selection post phase fourth 2018, मतलब ये आपका एग्जाम है, इसमें मेट्रिकुलेशन लेवल पे एग्जाम होने वाला है, हायर सीनियर सेकेंडरी पर और ग्रेजुएट लेवल पे होने वाला है। तो सबसे पहले आप देख सकते हो जो मेट्रिकुलेशन लेवल है उसका एग्जाम आपका 16 जनवरी से 18 जनवरी के बीच में होने वाला है। फिर उसके बाद में हायर सेकेंडरी लेवल है उसका एग्जाम 17 जनवरी से 18 जनवरी 2019 के बीच में होने वाला है। फिर उसके बाद में ग्रेजुएशन लेवल का एग्जाम वो 17 जनवरी से 18 जनवरी के बीच में होने वाला है। उसके बाद में आपका एग्जाम होगा वो होगा स्टेनोग्राफर का। उसके बाद में एसएससी स्टेनोग्राफर का एग्जाम करवाएगी, उसका एग्जाम पाँच फरवरी से सात फरवरी के बीच में होने वाला, मतलब ये दो दिन में एग्जाम कंप्लीट करा लिया जाएगा। उसके बाद में आपका जो SSC Constable GD है, constable GD in CAPS NIA SSF and rifleman GD in Assam rifle examination जो 2018 का एग्जाम है वो आपका 11 फरवरी से स्टार्ट होने वाला है और 11 मार्च तक आपका एग्जाम चलने वाला। दोस्तों आप देख सकते हो लगभग आपका जो एग्जाम है वो एक महीने चलने वाला है, क्योंकि अब की बार पिछली बार की तरह नहीं हो रहा है। पिछली बार फिजिकल पहले करवाया गया था और उसके बाद में रिटर्न करवाया गया था, लेकिन अब की बार पहले रिटर्न करवाया जाएगा और रिटर्न में अगर आप क्वालिफाई है, पास हो रहे हो, कट ऑफ मार्क्स में आ रहे हो, तो आप उसके बाद में आपका जो फिजिकल मेजरमेंट टेस्ट है वो करवाया जाएगा। उसके बाद में आपका जो जैसे ही SSC GD का एग्जाम कंप्लीट हो जाएगा, उसके बाद में SI in Delhi police, CAPS central armed police force and SI in CISF examination 2018, मतलब जो सीपीओ एसआई की जो वैकेंसीज आती है जिसमें पैरामिलिट्री फोर्सेज की जैसे Delhi police, CISF SI and CISF ASI, CRPF में एसआई, एसएसबी, आईटीबीपी, असम राइफल, इनमें एसआई की वैकेंसी आती है, उनका एग्जाम एसएससी के द्वारा कंडक्ट करवाया जाएगा। तो दोस्तों ये एग्जाम होगा आपका 12 मार्च से स्टार्ट होने वाला है और 16 मार्च तक चलने वाला है। तो दोस्तों मेरे द्वारा दी गई ये छोटी सी जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा दोस्तों, और अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर अभी तक नए हैं तो सब्सक्राइब के लाल बटन को दबाकर सब्सक्राइब जरूर कर दे और साथ में बेल आइकन भी दबा दे, ताकि दोस्तों आपको आगे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहे। क्योंकि दोस्तों हम कोई भी अपडेट आती है एसएससी की तो हम सबसे पहले आपको अपडेट देते हैं, तो आप वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा दोस्तों। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद, जय भारत।